दोस्तों, यदि आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो इस Chart से बेहतर आपको यह Chart लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको open interest direct chart पे ही प्रोवाइड कर दिया जाता है। इसको कैसे यूज करेंगे, अगर आप यहाँ पे Zerodha User हैं तो आप इसका यूज बिल्कुल फ्री में कर पाएंगे। कैसे करना है सारी चीज़ें हम लोग आज सीखने वाले हैं, और आपको इसकी सेटिंग क्या रखना है, लाइव मार्केट में आप कैसे यूज कर पाएंगे, और यहाँ पे जो open interest है इसका यूज कैसे कर पाएंगे एज ए सपोर्ट रेजिस्टेंस। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। इसको ओपन कैसे करना है इसको हम जान लेते हैं। सबसे पहले करना क्या है, आप यहाँ पे गूगल पे या क्रोम पे जाके यहाँ पे Sensibull टाइप कर सकते हैं। Sensibull जब आप इसको ओपन करेंगे तो आप यहाँ पे डायरेक्ट लॉगिन करने का ऑप्शन आएगा, तो आप यहाँ पे Zerodha से भी लॉगिन कर सकते हैं और यहाँ पे अपने अन्य ब्रोकर से भी लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे Zerodha से डायरेक्ट लॉगिन करते हैं तो आपको ये फीचर बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा, जो कि आपको डायरेक्ट ऑप्शन चेन का जो OI होता है आपको OI प्रोफाइल यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप ओपन करेंगे। अब आपको क्लिक कहाँ पे करना है, अपने यहाँ पे सिंबल पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे एक सिंबल का ऑप्शन होता है, इस पे क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पे मिलेगा एक अकाउंट डिटेल का ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करेंगे। देन आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्या होगा, आपका यहाँ पे इन दोनों में से कोई और सेलेक्ट होगा। आपको करना क्या है, तीसरे को सेलेक्ट करना है, देन यहाँ पे बाहर आ जाना है। इसके बाद क्या करेंगे, ट्रेड पे क्लिक करेंगे और इसके बाद स्ट्रेटजी बिल्डर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जब आप इस पे यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। कैसे यूज करना है हम आपको बता देते हैं। अगर आप इसको निफ्टी में यूज करना चाहते हैं तो निफ्टी में भी कर पाएंगे, बैंक निफ्टी, और जो स्टॉक्स भी होते हैं जिनमें ऑप्शन ट्रेडिंग होती है तो उसमें भी आप यूज कर पाएंगे। ठीक है, अब क्या करना है, इसको ओपन कैसे करना है। आप यहाँ पर अगर देखेंगे तो एक Chart का ऑप्शन आपको मिलेगा, एक सिंबल, तो आपको करना क्या है, इस पर डायरेक्ट क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो यहाँ पे Chart देखने को मिलेगा, ये क्या है, Zerodha की तरफ से जो प्रोवाइड किया जाता है Chart वो देखने को मिलेगा, और आप यहाँ पे OI प्रोफाइल का भी यूज कर पाएंगे। देखिए इसको कैसे यूज करना है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे इस जगह पे आपको यहाँ पे एक चेक बॉक्स का ऑप्शन मिलेगा। जब आप इसको ऑन करेंगे तो आपको यहाँ पे इधर राइट साइड में आपको कुछ रेड बार्स और कुछ यहाँ पे ग्रीन बार्स देखने को मिल जाएंगी। अब इसका यूज क्या है इसको देख लेते हैं। OI प्रोफाइल मतलब होता क्या है, open interest हुआ इसका मतलब, और कॉल और पुट दोनों को open interest आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात क्या है कि ये जो बनाया गया है खासकर ऑप्शन बायर के पर्सपेक्टिव से बनाया गया है, क्योंकि अगर हम बात करेंगे कि तो जो कॉल का ऑप्शन होता है उसका मतलब क्या होता है, मार्केट ऊपर जाना चाहिए, और कॉल को ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, ग्रीन से दर्शाते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया है कि कॉल को रेड से दर्शाया गया है, मतलब कि एज ए रेजिस्टेंस। ठीक है, तो आपके लिए यहाँ पे बिल्कुल बहुत ही अच्छा बनाया गया है। आप इसका यूज कैसे करेंगे ये सीख लीजिए। देखिए अगर आप इसको ऊपर नीचे करेंगे तो ये क्या है, बार्स ऊपर नीचे होते हैं और आपको यहाँ पे लेवल प्रोवाइड करेंगे, आपको यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा। ठीक है, इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे क्या है, ऊपर दो सेटिंग मिलेंगी, open interest और चेंज इन OI।
चेंज इन OI क्या है, ये लाइव मार्केट में ओपन आप कर सकते हैं, तो OI जो भी चेंज होगा आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखेंगे एक्सपायरी यूज, जो एक्सपायरी यहाँ पे यूज की गई है वो क्या है, 11 जनवरी, 18 जनवरी, 25 और यहाँ पे 29 है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसको ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। और यहाँ से क्या है, स्लाइडर से जो बार की कैपेसिटी है, मतलब कि जो रंग है बार का, वो यहाँ से कम ज़्यादा कर पाएंगे। इसके बाद आपको अप्लाई कर देना है और आप यहाँ पर देखेंगे कि इस साइड में आपको यहाँ पे बहुत सारे बार देखने को मिलेंगे। अब इसका यूज क्या है, कैसे यूज करेंगे ट्रेडिंग में, ये हमको पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए जो यहाँ पे रेड है इसको हम लोग समझ लेते हैं और ग्रीन को समझ लेते हैं, देन इसको आपको एक्सप्लेन करते हैं कैसे यूज करना है ट्रेडिंग में। देखिए जो ये आपको रेड देखने को मिल रहा है, देखिए यहाँ पे ये जो आपको रेड देखने को मिल रहा है ये क्या है, कॉल का OI है। कॉल का OI का मतलब क्या है, यानी कि कॉल ज़्यादातर लोग बाई कर रहे हैं। कौन बाई करता है, ऑप्शन बायर ही। यहाँ पे ऑप्शन बायर क्या करता है, बाई करता है कॉल को। क्यों बाई करता है, उसका पर्सपेक्टिव क्या है, मार्केट यहाँ पे ऊपर जाएगा, ठीक है। मार्केट क्या है, इसका पर्सपेक्टिव है कि मार्केट ऊपर जाएगा, लेकिन इसको जो सेल कर रहा है उसका पर्सपेक्टिव क्या है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा। तो आप यहाँ पे सोच सकते हैं जो बाई कर रहा है उसका यहाँ पे प्रेडिक्शन जो होगा वो सही रहेगा कि सेलर का रहेगा। जो ज़्यादा पैसे लगा रहा है उसका मतलब क्या है कि उसने क्या है एनालिसिस की है सही तरीके से, उसके बाद यहाँ पे क्या है ऑर्डर प्लेस किए जा रहे हैं। तो यहाँ पे ज़्यादा पर्सपेक्टिव क्या है सेलर को मिलेगा। तो ये क्या है अपने लिए एक प्रकार का रेजिस्टेंस होगा। अगर आप क्या है अपना यहाँ पे जो कर्सर है इसके ऊपर लेके जाते हैं बार के ऊपर, तो आपको यहाँ पे स्ट्राइक रेट और कॉल का OI और पुट का OI देखने को मिल जाता है। तो कॉल का यहाँ पे जो open interest है यहाँ पे अप्रॉक्स छप्पन लाख के आसपास है, और पुट का जो OI है यहाँ पे सोलह लाख के आसपास है। तो यहाँ पे क्या रहेगा, ये अपने लिए एक प्रकार का रेजिस्टेंस रहेगा। अब इसको कैसे यूज करते हैं ये पहले हम लोग देख लेते हैं। आप क्या है इसको जो है छोटे से टाइम फ्रेम पे पहले देख लीजिए क्या हो रहा है अगर आप इंटरडे कर रहे हैं, और अगर आप बड़े टाइम फ्रेम पे कर रहे हैं तो बड़े टाइम फ्रेम पे भी यूज कर पाएंगे। जैसे कि हमने यहाँ पे क्या है तीस मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया है और हमको यहाँ पे क्या है जो सबसे बड़ी और सबसे यहाँ पे जो छोटी यहाँ पे बार है उसको यहाँ पे देखना है और देन उसको मार्क करना है। क्या करेंगे, रेक्टेंगल का यूज करेंगे और जो सबसे जो बड़ा यहाँ पे हमको दिख रहा है उसके आसपास यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक जोन ड्रॉ कर देंगे। ये क्या है, रेड वाला अपना क्या है, रेजिस्टेंस है, हरा वाला क्या है अपने लिए सपोर्ट है। आप ऐसे याद रख रख सकते हैं, ठीक है। अब क्या है इसको यहाँ पे भी ड्रॉ कर देंगे, छोटा सा है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है जो नियरेस्ट अपना यहाँ पे रेजिस्टेंस रहेगा ये रहेगा अपना। इसको क्या Chart पे जब ड्रॉ कर देंगे तो थोड़ा सही रहेगा आपको यहाँ पे ट्रेड करते समय, ठीक। तो इसको क्या है ऐसे मार्क कर देंगे। अब ये क्या है जो हमने मार्क किया है कि मेजर लेवल रहे अपने लिए क्या, सपोर्ट और रेजिस्टेंस। अगर मार्केट यहाँ पे इस लाइन के नीचे है तो ये क्या है मार्केट के लिए रेजिस्टेंस होगा, और अगर इस लाइन के ऊपर मार्केट है मतलब कि सपोर्ट है, ठीक है। तो इतना तो आपको पता ही है। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तीस मिनट के टाइम फ्रेम पे तो आपको एक रेड सा मिलेगा। ये क्या है, एक प्रकार का यहाँ पे सेलर का जोन है।
और यहाँ पर देखेंगे एक क्या है, रेड भी है, मतलब कि यहाँ पे मार्केट थोड़ा साइडवेज हो सकता है। अगर इसको ब्रेक करेगा कौन सा लेवल, अगर ये स्ट्राइक रेट देखेंगे इक्कीस सात सौ, अगर ब्रेक करता है क्लोजिंग देता है देन यहाँ पे इक्कीस आठ सौ जाएगा। इसके बाद क्या है इक्कीस यहाँ पे नौ सौ, इसके बाद क्या है ऊपर मार्केट जाएगा। अब क्या है इंटरडे के लिए हम देख लेते हैं, तो इंटरडे में हम लोग क्या करते हैं, तीन मिनट पाँच मिनट ऐसे ही टाइम फ्रेम यूज करते हैं। देखिए अब इसको कैसे हम समझेंगे। देखिए हमने जो बड़े लेवल हैं उनको तो मार्क कर दिया, अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट और क्या रहने वाला है। देखिए जो आपको ये छोटे लेवल देखने को मिल रहे हैं, ये क्या है आपको ज़्यादा क्या है स्पीड दिलाएंगे। स्पीड कैसे दिलाएंगे, अगर ये बड़े लेवल ब्रेक होंगे तो ये क्या छोटे लेवल के बीच में आपको कोई भी रेजिस्टेंस सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा, यानी यहाँ से यहाँ तक सत्तर पॉइंट तक। ठीक है, अगर हम देखेंगे इसको अगर छोटा करते हैं तो क्या है, अगर ये लेवल ब्रेक होगा तो ये क्या है माइनर से यहाँ पे क्या है सपोर्ट है, तो अगर मार्केट थोड़ा सा बेरिश रहेगा तो इनको ब्रेक करता हुआ आराम से यहाँ पे इक्कीस हज़ार तक आ सकता है। तो इसको इस प्रकार से हम यहाँ कैलकुलेशन कर सकते हैं और आराम से इसका यूज करके ट्रेडिंग कर सकते हैं ऑप्शन OI का यूज करके। ठीक है, अब आप क्या है इसको ऑफ कर सकते हैं, आप अपने लेवल ड्रॉ कर लीजिए, इसको ऑन ऑफ कर दीजिए, आप इस तरीके से इसका यूज करेंगे और बहुत ही सिंपल है। अगर आप यहाँ पे Sensibull का यूज कर रहे हैं तो आप क्या है बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री में यूज कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे क्या है, देखिए एनालिसिस पे जाएंगे तो आपको ऑप्शन चेन देखने को मिलेगा, मल्टी स्ट्राइक वाई मिलेगा और यहाँ पे क्या है एफ I D I का डेटा भी आपको मिल जाता है। तो आप यहाँ से बिल्कुल सिंपल वे में सारी चीज़ें, सारी डेटा जो है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, तो आप इसका यूज करें। स्क्रीनर की यहाँ आपको मिल जाता है जो कि यहाँ पे बेस्ट रहता है स्टॉक्स के लिए, तो यहाँ से भी आप इसका यूज कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि इस जो Sensibull है उसको कैसे यूज करते हैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप और सही तरीके से कैसे यूज करते हैं तो कमेंट करिएगा, तो आपको यहाँ पे एक वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, मार्केट एनालिसिस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो रजिस्टर्ड यानी मतलब कि जो सही एनालिटिक्स हैं वो आपको प्रोवाइड की जाती हैं। ओके, तो आप क्या इनका यूज कर सकते हैं, इनके जो लेवल हैं उनको आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं Chart में, अगर आप बिल्कुल अभी नए हैं नहीं जानते हैं तो, और उसको सीखते रहिए। वीडियोज भी आपको मिल जाते हैं हिंदी में, अगर आप देखना चाहते हैं तो हिंदी में कर सकते हैं, तो आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आप इसका यूज करें। अगर कहीं पर भी कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करिए, आपको वहाँ पे आंसर मिल जाएगा। और आप यहाँ पे क्या है टेलीग्राम और व्हाट्सएप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे इंटरेस्टेड हैं प्राइस एक्शन को सीखने के लिए तो जूम क्लासेस भी चलते हैं, तो आप उसको एनरोल कर सकते हैं। और उसको एनरोल करने के बाद क्या है अपने को मैसेज कर देना व्हाट्सएप पे, तो आपको वहाँ पे सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी कब कहाँ पे क्या करना है। ठीक है, तो अगर आपको ये समझ में आया कैसे यूज करना है OI का, तो वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे कि आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे समय पे। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।